नमस्कार, मैं निकिता। उत्तर प्रदेश के जनपद अमरोहा से गणतंत्र दिवस के दिन प्रशासन की पाबंदी के बाद भी जनपद अमरोहा में धड़ेले से शराब बिकती रही। कहीं दीवार का सहारा लेकर तो कहीं ठेकों से खुलेआम शराब बिकती हुई देखी गई। दरअसल मामला जनपद अमरोहा के गजरौला का है, जहां पर कई देसी शराब के ठेकों पर प्रशासन की पाबंदी के बाद भी धड़ेले से शराब की बिक्री चल रही है। उसी को देखते हुए Prime News24 की टीम ने जब इसकी पड़ताल की तो आपको बता दें कि गजरौला के फाजलपुर फाटक के निकट देसी शराब के ठेके पर धड़ेले से शराब बिकती नजर आई। उसके बाद आपको बता दें कि नेशनल हाईवे नंबर 9 स्थित नाईपुरा में देसी शराब के ठेके पर बिना किसी डर के शराब बिकती दिखाई दी। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के आदेशों का क्या मतलब? आदेशों को यह शराब बिक्री करने वाले खुंटी पर रखकर कार्य करते हैं, तो कहीं ना कहीं आबकारी विभाग भी सवालों के घेरे में खड़ा होता है। इसके बाद Prime News24 ने अमरोहा डीयू से जब इसके बारे में बात की तो उन्होंने बताया कि पूर्ण तरीके से प्रशासन की तरफ से आज शराब की बिक्री पर पाबंदी है। गजरौला फाजलपुर में अज्ञात व्यक्ति ने 112 नंबर को सूचना दी। सूचना पाकर मौके पर पहुंची 112 नंबर पुलिस साठ गांठ करके वापस लौट आई। तो कहीं ना कहीं पुलिस की कार्यशैली पर भी सवाल जरूर उठता है, क्योंकि कुछ ही कदम पर कोतवाली है। आपको वीडियो में कहीं दीवार फांदते तो कहीं खेतों में से अवैध शराब खरीदने वाले और बेचने वाले दोनों ही मिल जाएंगे। जब कभी जहरीली शराब कई जानें ले लेती है, फिर मामले की जांच की बात करके मामला ठंडे बस्ते में डाल दिया जाता है, लेकिन तब तक आबकारी विभाग आंख मूंद के सोया रहता है। Prime News24 के लिए प्रदीप कुमार की रिपोर्ट।